Hi guys, what's up? Welcome back to today's video. This is Sonia and you are watching Sovik's vlog. So guys, Australia में internationalstudents आजकल अपनी जॉब्स को लेकर बहुत ज़्यादा ही स्ट्रगल कर रहे हैं। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स चाहे वो पार्ट टाइम जॉब्स करना चाहें या फिर जो लोग टेम्प्रेरी graduatevisaholders हैं वो लोग अगर फुल टाइम जॉब ढूँढने निकलते हैं तो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल स्टूडेंट्स को फेस करना पड़ रहा है। अब यह है कि उनका ये जो स्ट्रगल है वो डे बाय डे बढ़ रहा है, कम नहीं हो रहा है एक्चुअली। और जो ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट है उसके भी जो लॉज हैं वो डे बाय डे बदल रहे हैं, रूल्स हर दिन कुछ ना कुछ नया रूल आता रहता है। तो गाइज आज की वीडियो में यही रियलिटी मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि internationalstudents का जो स्ट्रगल है वो स्ट्रगल एक्चुअल में है, और अगर है तो वो स्ट्रगल क्यों है, क्या-क्या फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से स्टूडेंट स्ट्रगल कर रहे हैं। नाउ गाइस अगर हम फिगर्स की बात करें तो जुलाई 2023 तक Australia में जो स्टूडेंट वीज़ा होल्डर्स हैं उनका जो नंबर है वो लगभग साढ़े छः लाख है। एंड गाइज ये जो नंबर है इसमें से लगभग 2 लाख स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो या तो मास्टर्स वाले हैं या फिर उससे हायर यानी कि पीएचडी वाले हैं। सो गाइज बेसिकली ये कि Australia को लोग चूज करते हैं अपनी इनिशियल स्टडी के लिए यानी कि बैचलर्स के लिए या फिर अपनी हायर डिग्री के लिए। अब पहली बात तो ये कि भाई Australia को लोग चूज क्यों करते हैं। सो गाइज फर्स्ट थिंग ये कि देखिए Australia का जो वेदर है वो काफ़ी लोगों को, अ, यू नो अट्रैक्ट करता है, सपोर्ट करता है, क्योंकि न ज़्यादा गर्म है और न ही ज़्यादा ठंडा है। सेकेंड चीज़ ये कि Australia जो है वो, अ, post study work visa provide करवाती है जो कि रियली स्टूडेंट्स को काफ़ी अट्रैक्ट करता है। नो डाउट Australia में काफ़ी अच्छी यूनिवर्सिटीज़ हैं, तो Australia जो है बहुत ही ज़्यादा क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करवाता है एंड काफ़ी कंट्रीज़ के कंपैरिजन में Australia को एज अ सेफ कंट्री भी माना जाता है। स्टूडेंट्स को स्टडी के टाइम पर भी वर्किंग राइट्स हैं एंड जो पीआर का पाथवे है वो भी कंपैरेटिवली Australia का काफ़ी इजी है। गाइस ये तो कुछ मेन पॉइंट्स हैं, बट देखिए सबके अपने अपने रीजंस होते हैं, तो काफ़ी सारे रीजंस हैं एक्चुअली जिनकी वजह से लोग Australia की तरफ अट्रैक्ट होते हैं और Australia को अपने हायर एजुकेशन के लिए या अपनी फर्दर एजुकेशन के लिए जो है वो चूज करते हैं। नाउ गाइस क्या ना देखिए Australia में, um, आफ्टर स्टडी जब आपकी स्टडी कंप्लीट हो जाती है तो आप post study work visa apply कर सकते हो और उसके बाद जो है आप लोग वर्क कर सकते हो, और वर्क करने के बाद जो है अगर आप एलिजिबल होते हो तो आप अपने पीआर अप्लाई कर सकते हो। तो ये एक बेनिफिट है जो Australia प्रोवाइड करवाती है। बट गाइज नाउ अ डेज ये जो चीज़ है ये लोगों के लिए एक झूठी उम्मीद सी बन गई है, बिकॉज यहाँ पर काफ़ी सारे ऐसे लोग हैं जिनके अगर हम पॉइंट्स की बात करें तो उनके पॉइंट्स 90, 95 तक पॉइंट्स हैं, बट स्टिल वो लोग अपनी पीआर को लेकर स्ट्रगल कर रहे हैं, उन्हें पीआर नहीं मिल पा रही है। कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कि उससे कम पॉइंट्स पर यानी कि, उम, 60, 70, 75 पॉइंट्स पर भी उनकी पीआर हो जाती है। तो गाइज बेसिकली ये है कि जो स्किल्ड लोग हैं या जिन्होंने हायर एजुकेशन भी की है उन्हें यहाँ पर होता क्या है कि अपने लेवल की जॉब नहीं मिल पाती है और वो लो स्किल वाली जॉब करते हैं और इसीलिए वो अपनी पीआर को लेकर के स्ट्रगल करते हैं।
तो बेसिकली ये कि जो जेन्युइन स्टूडेंट्स हैं वो पीआर नहीं ले पा रहे हैं, बट काफ़ी सारे केसेस में जो नॉन जेन्युइन स्टूडेंट्स हैं उन लोगों को भी पीआर मिल जाती है। तो गाइज Australia का ये जो सिस्टम है ना, ये एक्चुअली काफ़ी लोगों को झूठी उम्मीदें दे रहा है, एक झूठी होप दे रहा है। Because guys क्या है ना, जो Job market है वो आज के टाइम पर बहुत टाइट है और उसकी सिचुएशन बहुत WORST है। And this is a reality guys, yes situation is worst. इतना आसान नहीं है आप लोगों को आपकी फील्ड वाली जॉब को पाना। Now guys अब बात करते हैं वो मेन uh, रीजन जिनकी वजह से internationalstudents को जो है स्ट्रगल करना पड़ रहा है। तो सबसे पहला रीजन तो देखिए यही है कि जो डोमेस्टिक स्टूडेंट्स होते हैं, जो लोकल स्टूडेंट्स होते हैं, जो ग्रेजुएट्स होते हैं, लोकल ग्रेजुएट, डोमेस्टिक ग्रेजुएट, उनसे हमेशा ही internationalstudents को कंपटीशन होता है। गाइज अगर हम फिगर्स की बात करें तो ट्वेंटी ट्वेंटी वन में एक डेटा पब्लिश हुआ था, उसके अकॉर्डिंग केवल 38% ही टेम्प्रेरी वीज़ा होल्डर्स लोगों को जॉब मिली और ये जो ग्रेजुएट्स थे ये थे मास्टर्स वाले या फिर और हायर स्टडीज़ वाले। लेकिन वहीं पर अगर हम डोमेस्टिक ग्रेजुएट्स को देखें तो उनका परसेंटेज था 58%। वो जो स्टूडेंट्स थे वो बैचलर्स वाले या फिर उससे हायर डिग्री के थे। एंड गाइस 42% ही ऐसे ग्रेजुएट्स थे जिन्हें कि you know high position की, मैनेजर लेवल की या कोई अच्छी प्रोफेशनल वाली जॉब मिली। लेकिन वहीं पर अगर हम डोमेस्टिक ग्रेजुएट्स को देखेंगे तो उसका परसेंटेज है 61%। सो गाइस बेसिकली जो ग्रेजुएट्स हैं तो उनमें से काफ़ी सारे लोगों को अपने लेवल की जॉब नहीं मिल पाती है और उन्हें लो स्किल्स वाली ही जॉब करनी पड़ती है, जैसे कि रिटेल सेक्टर में हो गया, यानी कि सुपरमार्केट्स वगैरह में, रेस्टोरेंट में, कैफेज में या शेफ वगैरह की जॉब। एंड गाइज एक जो दूसरा स्ट्रगल स्टूडेंट्स फेस करते हैं वो है पर ईयर की अर्निंग का। जो टेम्प्रेरीgraduatevisaholder है, अगर उनकी एक एवरेज इनकम की बात करें तो मोस्टली उन लोगों की जो इनकम होती है वो होती है 53,300 पर ईयर। एज कंपैरेटिवली ये इनकम काफ़ी लो है डोमेस्टिक ग्रेजुएट्स के। जो नेक्स्ट रीज़न है जिसकी वजह से स्टूडेंट्स जो है स्ट्रगल कर रहे हैं, उन्हें जॉब नहीं मिल पा रही है, वो है कि जो एम्प्लॉयर है वो भी जो टेम्प्रेरीgraduatevisaholders हैं उन्हें हायर करने में काफ़ी कम इंटरेस्ट दिखाते हैं। अब देखिए ये जो उनका इंटरेस्ट कम दिखाना है उसके काफ़ी सारे फैक्टर्स हैं। सबसे बड़ा रीज़न तो देखिए यही है कि आपका visa status, second low confidence, और तीसरा सबसे बड़ा रीज़न है communication skills. So guys basically क्या है, जो रिक्रूटमेंट का प्रोसेस होता है देखिए उसमें कोई भी इंडस्ट्री अपना काफ़ी सारा टाइम भी लगाती है और अपनी काफ़ी सारी मनी भी लगाती है। अब यह है कि जब आपके पीछे you know visa status होता है टेम्प्रेरी वीज़ा होल्डर, तो हर कंपनी को लगता है कि भाई पता नहीं ये जो एम्प्लॉय हम हायर करेंगे ये स्टे करेगा या नहीं करेगा, इसको हम ट्रेनिंग देंगे, ट्रेन करेंगे और उसके बाद पता नहीं ये इसका जो वीज़ा स्टेटस है वो परमानेंट में कन्वर्ट होगा नहीं होगा, ये वापस से अपनी होम कंट्री चला जाएगा। तो एक ये कंपनीज को काफ़ी बड़ा फैक्टर लगता है। सेकंड ये होता है देखिए कि जो कम्युनिकेशन स्किल्स है ना वो भी काफ़ी लोगों की काफ़ी वीक होती है। इसीलिए मैंने अपनी पुरानी वीडियोस में भी कई बार बोला है देखिए कि आप लोग एक इंग्लिश स्पीकिंग कंट्री में आ रहे हैं, तो अगर आप चाहते हैं कि आपको एक अच्छी जॉब मिले तो आप लोगों को अपनी कम्युनिकेशन स्किल पे ध्यान देना पड़ेगा और ये आप लोगों को इम्प्रूव करनी पड़ेगी। एंड गाइस दूसरी चीज़ ये कि देखिए, अगर आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी नहीं है तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल जो है ना वो अपने आप ही डाउन हो जाएगा। तो जब भी आप इंटरव्यू फेस करते हैं ना तो वो you know interviewer को जो रिक्रूटर्स होते हैं उन्हें साफ दिखता है कि हाँ इसका कॉन्फिडेंस लेवल कितना है और ये जो बंदा है वो कितना ज़्यादा you know outspoken है और कितने अच्छी तरह से ये सिचुएशंस को हैंडल करेगा। नेक्स्ट रीज़न है गाइस इमिग्रेशन के रूल्स का डे बाय डे चेंज होना। तो पिछले कुछ लगभग दो सालों से तो इमिग्रेशन के जो रूल्स हैं ना वो बदलते ही जा रहे हैं। तो जो एम्प्लॉयर्स होते हैं बिल्कुल उन्हें लगता है कि भाई अगर वो किसी ऐसे पर्सन को हायर करेंगे जिसका वीज़ा स्टेटस परमानेंट वाला नहीं है तो you never know कि कल इमिग्रेशन कौन सा नया रूल लेकर आ जाए। तो यही एक वजह है कि Australia में जो आजकल डे बाय डे रूल्स बदल रहे हैं, इसकी वजह से भी स्टूडेंट्स को स्ट्रगल करना पड़ रहा है अपने लेवल की जॉब को पाने में। सो गाइज देखिए मैं आप लोगों को डरा नहीं रही हूँ, लेकिन ये रियलिटी है जो मैं आप लोगों को बता रही हूँ वीडियो में, क्योंकि काफ़ी सारे लोगों को मैं देख रही हूँ जो कि सच में you know capable होते हुए भी, ट्राई करते हुए भी जॉब नहीं ले पा रहे हैं। तो ये काफ़ी सारे फैक्टर्स हैं जो कि बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं कि जो टेम्प्रेरी ग्रेजुएट्स हैं वो अपने लेवल की जॉब को नहीं ले पा रहे। और देखिए अगर आप अपने कोर्स के अकॉर्डिंग पर्टिकुलर जॉब को नहीं ले पाएंगे, आपकी जो सैलरी है वो उस लेवल की नहीं होगी, तो श्योरली आप लोगों का जो पीआर पाथवे है वो कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा और आप इजीली अपनी पीआर जो है वो अप्लाई नहीं कर पाएंगे। एंड गाइज एक और बहुत बड़ा रीज़न है कि लोगों को जॉब नहीं मिल पा रही है, वो ये कि you know market की सिचुएशन तो टाइट हो ही रही है। तो क्या है ना कि जो जिस जॉब पर है वो उस जॉब पर ये मानो कि चिपक ही गया है, वो उस जॉब को छोड़ता ही नहीं है। पहले क्या होता था कि सिचुएशन थोड़ी ईजी थी तो लोग जो है एक के बाद एक जॉब जो है वो स्विच कर लेते थे। बट now days अब लोगों को लग रहा है तो काफ़ी टाइम से जो लोग हैं वो अगर किसी एक पोजीशन पर हैं, किसी एक कंपनी के साथ हैं या किसी पर्टिकुलर जॉब पर हैं, तो वो स्विच नहीं करते हैं, वो छोड़ते ही नहीं है। क्योंकि होता है ना कि अगर आप एक किसी कंपनी में काफ़ी टाइम से हैं तो आपका you know comfort level आ जाता है, आप, आपका एक कंफर्टेबल जोन बन जाता है, तो लोग उससे बाहर नहीं आ रहे हैं। तो ये भी एक रीज़न है गाइस कि वैकेंसीज आई नहीं रही हैं तो जॉब लोगों को मिलेगी कैसे। तो गाइज ये हार्श रियलिटी है, पर यही है जो आजकल Australia में हो रहा है और लोगों को सच में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही हैं। बट देखिए गाइज ऐसा भी नहीं है कि आपको जॉब मिलेगी नहीं, पर हाँ आप लोगों को अपना जो माइंड है उसे थोड़ा प्रिपेयर करना होगा और जॉब के लिए जो है ना काफ़ी you know efforts डालने होंगे। आप लोग अपना अच्छे से सीवी बनाइए, मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाई है कि आपको you know resume किस तरह से बनाना चाहिए। यहाँ पर अगर आप लोग जॉब अप्लाई करते हैं उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग वो देख सकते हैं। एंड गाइस सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि थोड़ा अपने ऊपर आप लोगों को ध्यान देना पड़ेगा, अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स को आप लोगों को स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा और डेफिनेटली कॉन्फिडेंस तो देखिए उसके साथ साथ आ ही जाएगा।
यहाँ Australia में अगर आप आउटस्पोकन नहीं हैं, आप अगर अच्छे से बात नहीं कर सकते ना कॉन्फिडेंटली किसी के साथ, तो जॉब मिलने के चांसेस ऑटोमेटिकली ही देखिए कम हो जाएंगे। That's all for today's video guys. मुझे एक्चुअली यही सारी चीज़ें आप लोगों को बतानी थी क्योंकि जॉब से रिलेटेड काफ़ी सारे क्वेश्चंस मेरे पास आते रहते हैं। तो गाइज मार्केट अभी टाइट है, बट ऐसा नहीं है कि जॉब्स बिल्कुल भी नहीं है, जॉब्स मार्केट में है, लेकिन यस आप लोगों को काफ़ी सारी मेहनत करनी पड़ेगी और बिल्कुल आप ये नहीं सोच सकते कि भाई आ, मुझे you know job मिल जाएगी, एक बार अप्लाई करो, दो बार अप्लाई करो। आप लोगों को काफ़ी कंटिन्यूस ट्राई करना पड़ सकता है आजकल की सिचुएशन को देखते हुए। Thanks for watching, फिर से मिलूंगी आपसे एक नई वीडियो के साथ, तब तक बाय बाय, टेक केयर।